नमस्कार गरीब मजदूर भाइयों एवं भारत के नागरिकों, इन दिनों मैं Pi network का प्रमोशन कर रहा हूं। बहुत लोगों को kyc करने में प्रॉब्लम आ रहा है। एक बंदा को उसका camera ऑन नहीं हो रहा है, क्योंकि Pi network में जब हम kyc करते हैं pi ब्राउज़र से, तब camera ऑन होना चाहिए, तभी आप लाइव अपना वीडियोग्राफी करके सबमिट कर सकते हैं। तो इस बंदा के साथ एक प्रॉब्लम ये हो रहा है कि वो camera ऑन ही नहीं हो रहा है, और इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि एप्लीकेशन जो हम लोग सेटिंग में जाएंगे, सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा, सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग आप देखिएगा अपने मोबाइल में बहुत सेटिंग कहाँ पर है। देखिए मेरे मोबाइल में सबसे टॉप में लेफ्ट साइड में सेटिंग है। तो आपके मोबाइल में सेटिंग होगा, उस ऑप्शन में जाइएगा और ऐप सर्च करिएगा। ऐप, ये देखिए ऐप्स है ना, A P P S apps, और ऐप्स को छुइएगा और मैनेज ऐप्स में या परमिशंस को छुइएगा। परमिशन को छू के देखते हैं, परमिशन को फिर दोबारा छूते हैं। अब इसमें सारे ऐप्स आ जा रहा है। देखिए microphone, S M S, additional camera, camera को ऑन देखेंगे, camera किसके किसके लिए ऑन है इसमें चेक करेंगे। ये देखिए मेरा सारे के लिए परमिटेड है, लेकिन not allowed. ये देखिए कुछ जैसे कुछ एप्लीकेशन है उन लोगों के लिए ऑथेंटिकेटर के लिए अलाउ नहीं है, बी नेटवर्क के लिए अलाउ नहीं है, कॉइन स्विच के लिए अलाउ नहीं है, कैंपस के लिए, डिजी लॉकर, डिकोड, ईगल, ये सब के लिए अलाउ मैंने नहीं किया है। तो इस इसको अलाउ करने के लिए हमें क्या करना है, ये देखिए मैंने Pi network के लिए अलाउ करके रखा है। तो क्योंकि हम लोग Pi network में काम कर रहे हैं, इसके साथ ये प्रॉब्लम है कि इन्होंने camera को ऑन मतलब Pi network के लिए परमिशन नहीं दे रखा है। तो उसके लिए मैनेज एप्लीकेशन में जाना है और सब एप्लीकेशन में से आपको पाई, इसमें Pi network को खोजना है, है ना। सबसे पहले क्या Pi network कहाँ पर है, इसमें सर्च करिए Pi network, पाई। चलिए मैं यहाँ पर टाइप, मेरा मैं टाइप करने का ऑप्शन है यहाँ पर पाई ब्राउज़र है ना, पाई Pi network भी है, पाई ब्राउज़र भी है। इसको पाई ब्राउज़र को हमें छूना है और इसमें देखना है अदर परमिशन है ना, परमिशन अदर परमिशन दिया हुआ है, यहाँ छूना है। और देखिए home screen shortcut, show on lock screen, display popup, ये सेटिंग मैंने नहीं किया है। ओके, इसमें और क्या दिया है, storage, app permission, app permission camera. देखो ऐप परमिशन मैंने क्या क्या दिया है, camera को परमिट कर दिया है। आप यहाँ छू दीजिएगा, जहाँ पर camera लिखा हुआ है वहाँ पर छू दीजिएगा, लेकिन contact not allow, location, Pi browser में मेरा लोकेशन को कभी नहीं दिखाया जाएगा। Remove permission if app isn't use, यहाँ पर मैंने रिमूव करके रखा है। camera में छू लीजिएगा, इसमें camera को छूइएगा और उसको परमिशन दे दीजिएगा और आपका camera चालू हो जाएगा। Thank you, God bless you, I hope you will, मतलब आप कर पाएंगे। खाली परमिशन देना है। फिर दोबारा बता, बता दे रहा हूँ, ऐप परमिशन, ये देखिए pi ब्राउज़र में खोलिएगा, ऐप में जाके मैनेज एप्लीकेशन में जाके और ऐप परमिशन को छुइएगा और camera के पास छुइएगा, यहाँ camera को, और allow only while using the app, ask every time, don't allow. आपका don't allow हो गया है तो उस don't allow से हटा के आपको allow only while using the app, इस पर टिक लगा दीजिएगा, हरा निशान आ जाएगा, बैक जाइएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Thank you and God bless you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.